नमस्कार, एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में आपको श्रेणीवास धाम से जुड़ी बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट देने वाला हूं। अगर आप श्रेणीवास धाम जा रहे हैं या अभी एक दो दिन में जाने वाले हैं तो श्रेणीवास धाम न जाएं, क्योंकि आपको वहां पर झाड़ा नहीं लगाया जाएगा। अगर आप ओम बन्ना सा के मंदिर के दर्शन करना चाहते हैं, सिर्फ दर्शनों के लिए जाना चाहते हैं तो आप जा सकते हैं, लेकिन अगर आप अपने रोगों को ठीक करवाने के लिए, झाड़ा लगवाने के लिए श्रेणीवास धाम जाना चाहते हैं तो इस समय न जाएं, क्योंकि आपको झाड़ा नहीं लगाया जाएगा। इसका भी एक कारण है। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर बगल में बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन जरूर कर लें, जिससे इस चैनल पर आगे आने वाले सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलेगी बिल्कुल फ्री। ओम बन्ना सा के धाम श्रेणीवास में प्रतिदिन बहुत ज़्यादा संख्या में लोग आते हैं अपने रोगों को ठीक करवाने के लिए, ओम बन्ना सा धाम के दर्शनों के लिए बहुत ज़्यादा संख्या में आते हैं। वहाँ पर भगत जी सत्यनारायण जी झाड़ा लगाते हैं, जिसके बाद किसी भी प्रकार का रोग हो वह चमत्कारी रूप से ठीक हो जाता है। तो हजारों की संख्या में लोग पहुंच रहे हैं। लेकिन आपको एक महत्वपूर्ण जानकारी देना चाहता हूं कि इस समय आप वहां पर झाड़ा लगवाने के वास्ते न जाएं, क्योंकि भगत जी सत्यनारायण जी को फीवर हो गया है। पिछले काफ़ी दिनों से वह रात दिन जाग जाग कर हजारों की संख्या में लोगों को झाड़ा लगा रहे हैं और रोगों से मुक्ति दिला रहे हैं ओम बन्ना सा की कृपा से। तो उन्हें फीवर हो गया है, इसके लिए डॉक्टरों ने उन्हें आराम करने की सलाह दी है। इसीलिए उन्होंने खुद भी कहा है और मंदिर कमेटी ने भी कहा है कि अगली 10 तारीख के बाद ही झाड़ा लगाना शुरू करेंगे, जब वह स्वस्थ हो जाएंगे। आपको 7-8 दिन और इंतज़ार करना पड़ेगा, उसके बाद ही आप श्रेणीवास धाम जाएं। तो यह थी महत्वपूर्ण जानकारी। आपको वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर आपको कुछ जानना हो तो कमेंट बॉक्स में आप पूछ भी सकते हैं। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें ताकि सबको यह जानकारी मिल सके। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।